shanidev जी की वनस्पतियों में सबसे महत्वपूर्ण है शमी का पौधा, शमी की जड़, शमी की वनस्पति। इधर शनि इधर शमी, भूलने जैसा कुछ भी नहीं है। शमी याद रखिए बस। शमी के पौधे में, शमी के पेड़ में, शमी की डंडियों में, शमी में बहुत कांटे होते हैं। शनि की मार कांटे जैसी चुभन होती है। आपको जिंदगी के कांटे तकलीफ दे रहे हैं, चुभ रहे हैं, तो shanidev जी उन कांटों से मुक्ति दिलाएंगे आपको। तो शमी की जो पत्तियां होती हैं वो हवन में बड़ी काम आती हैं। शमी की जो जड़ होती है वो धारण करने योग्य होती है। शनि, शमी की जो डंडियां होती हैं वो भी आहुति का हिस्सा बनती हैं। शमी के पौधे को घर में लगाने से शनि की पीड़ा कम होती है। हम यहाँ पर अपने shaniashram aurangabad maharashtra की नक्षत्र वाटिका में नवग्रह के संबंधित वनस्पतियों में नवग्रह वाटिका में शमी के पास बैठे हुए हैं और शमी के इस क्षेत्र में हम देखते हैं कि यदि कोई व्यक्ति शमी के पौधे के पास आकर shanidev का ध्यान करता है, जाप करता है, मंत्र का उच्चारण करता है, पूजा करता है, आराधना करता है, अपने कष्ट shanidev को सुनाता है, तो उसका लाभ दुगना बन जाता है। उसकी वह उपासना ज़्यादा जल्दी फल देती है। बड़ा मान है शमी के पौधे की जड़ का। हमारे पूर्वज बहुत सालों पहले जब ये रत्न का विज्ञान उतना हावी नहीं हुआ था, आधुनिकता उतनी नहीं थी, तब नवग्रहों की शांतियों के लिए नवग्रहों से संबंधित वनस्पतियों की जड़ का इस्तेमाल किया करते थे। उस समय शनि प्रभावित व्यक्ति के लिए वो शमी की जड़ को शनिवार के दिन शनि नक्षत्र आने पर जमीन से निकाल कर निकाला करते थे और उसकी जड़ को शुद्ध जल से, गंगा जल से धो के बिल्कुल पवित्र करके उसमें काला धागा लपेटकर, काला कपड़ा चढ़ाकर, उसको तावीज़ नुमा बनाकर, काला धागा सिलकर उसे दाहिने हाथ की भुजाए पर, दाहिने हाथ की भुजा के अलावा गले पर, जहाँ कहीं भी आपको उपयुक्त लगे, सुविधाजनक लगे, वो धारण कराया करते थे। आप भी ऐसा कर सकते हैं, कीजिए, बहुत लाभप्रद होता है। बड़े-बड़े महंगे नीलम पहनने से पहले, बड़े-बड़े महंगे शनि रत्न पहनने से पहले बिन पैसे का ये इलाज तो करके देखिए, कितना लाभ होगा। किसी ने पूछा है, काम सफल नहीं होता, भागते रहते हैं, काम होता ही नहीं, क्या करें दीदी जी? किसी ने कहा कि समझ नहीं आता कि कार्य में इतना विलंब क्यों होता है। एक तो ये कि सफल ही नहीं होता, कई प्रश्न ऐसे कि हो तो जाता है पर बहुत देरी से होता है। एक ने कहा, किसी ने कहा है कि आपको तो जन्मते ही शनि है, जिंदगी भर शनि का उपाय करना चाहिए। आप बताएं, सरल सहज उपाय ऐसा कौन सा है जो मैं हमेशा कर सकता हूँ? किसी ने कहा फैक्ट्री तो बंद पड़ी है, कुछ रास्ता नहीं नजर आ रहा, कुछ मार्गदर्शन ही नहीं है, सूझता ही नहीं है, फैक्ट्री को चालू करना चाहता हूँ पर कामयाबी नहीं है, मुझे मेरे बंद व्यापार को, फैक्ट्री को चालू करने के लिए कुछ सुझाव दीजिए। किसी ने कहा कि बहुत सारे कार्य बंद पड़े हैं और बहुत सारे कार्यों में कुछ भी चालू करने जाता हूँ तो उसमें कहीं ना कहीं शत्रु बाधा आती है, लोग रुकावटें डाल देते हैं, मुझे उस पर विजय पाना है, आप बताइए ऐसा क्या उपाय करूं? ऐसे मिले जुले बहुत सारे प्रश्न थे, समस्याएं थीं, उपाय एक ही है। वो एक उपाय मैं आज आपको बताने जा रही हूँ जो मैं पिछले तीस वर्षों से न जाने कितने लोगों से करा चुकी हूँ और मेरे वक्तव्यों में, मेरे बड़े-बड़े सत्संगों में, शनि कथाओं में, एक सौ आठ कुंडीय शनि महायज्ञों के मंच पर मैं इसका प्रत्यक्ष उदाहरण और प्रमाण लोगों को देती रही हूँ, एक बहुत सच्ची घटना के माध्यम से। उपाय आपको भी बता रही हूँ, घटना जरूर बताऊंगी क्योंकि भूलेंगे नहीं आप उस उपाय को, और उपाय छुपा है इन सारी समस्याओं का, आपके प्रश्नों के समाधान।
एक बार मेरा आयोजन गोवा में हुआ। ये बात है लगभग 98 की। गोवा में जब मेरा आयोजन हुआ तो वहाँ पर मेरे आयोजक थे shanidev जी की ज्ञान की चर्चा कराने वाले, shanidev जी के ज्ञान संदेशों का कार्यक्रम रखने वाले सत्यनारायण भूतड़ा जी। उन्होंने मुझे आमंत्रण दिया और कहा कि मुझे यहाँ पर shanidev जी के बारे में लोगों ने बहुत कहा है कि मैं शनि प्रभावित हूँ, यदि shanidev जी का ज्ञान यज्ञ करूँगा तो मेरे वारे न्यारे हो जाएंगे, कष्ट निवारण हो जाएगा, इसलिए मुझे आपको बुलाना है और कराना है। उन दिनों में छत्तीसगढ़ के जिला दुर्ग में रहा करती थी और छत्तीसगढ़ का जिला दुर्ग उन दिनों मध्य प्रदेश हुआ करता था, जहाँ पर आपको मालूम ही है 97 में हमने एक शनि तीर्थ बिरजापुर के नाम से शनि धाम बनाया है। अब मैं जब वहाँ पहुँची गोवा में और आयोजन हुआ तो स्वाभाविक है जो आयोजक है वो अपने सुख दुख की बातें करेंगे और कष्ट के निवारण के लिए अपेक्षा भी रखेंगे। मेरी उनके साथ मीटिंग हुई तो उन्होंने कहा मेरी फैक्ट्री 3 साल से बंद पड़ी है, जो छोटे-छोटे व्यापार थे उनमें भी रुकावटें हैं, मेरा कार ठप्प सा हो रहा है, मुझे किसी भी हालत में फैक्ट्री खोलनी है, यदि ये मेरी फैक्ट्री बंद रह गई तो मजदूर बेरोजगार हो जाएंगे, मैं बहुत कर्ज से लदा हूँ, मुझे कुछ तो मार्ग दीजिए, हर हालत में ये फैक्ट्री खोलनी है। और गवर्नमेंट ने या बहुत सारे ऐसे नियमों ने बहुत सारी बातें पाबंदी से लगा दी हैं कि जो मैं पूरी तरह से उसमें सक्सेस नहीं हो रहा हूँ और उसके बाद परमिशन नहीं मिल रही है फैक्ट्री खोलने की, कुछ तो उपाय दीजिए। मैंने कहा उपाय बताऊंगी तो करेंगे? बोले 100% करूंगा। मैंने कहा फिर पूछा है उपाय यदि बताऊंगी तो करेंगे? बोले बिल्कुल, आप बताइए तो सही, मैं आपसे वायदा करता हूँ कि मैं आपके बताए मार्गदर्शन का पूरा लाभ लूँगा और 100% करूँगा, क्योंकि मुझे हर हालत में संकट पर मुक्ति चाहिए। मैंने कहा तो ठीक है, सुनिए उपाय, और दर्शकों आप भी सुनिए और आप भी कीजिए। मैंने उनसे कहा कि शनिवार के शनिवार 7 शनिवार ये उपाय कीजिए। सूर्योदय के पहले उठिए, 2 गरम रोटियां बनाइए, उन रोटियों के ऊपर तेल लगाइए, मौन व्रत धारण कीजिए, घर से निकलिए, ऐसी जगह जाइए जहां आपको काला कुत्ता मिले, और जहां काला कुत्ता मिले उस कुत्ते को प्यार मनुहार से वह रोटी खिलाकर आइए। शनिवार के शनिवार 7 शनिवार कंटिन्यू कीजिए। 3 शर्तें याद रखिए, सूर्योदय के पहले ही उपचार होना चाहिए, और दूसरी शर्त, सोकर उठने से लेकर कुत्ते को रोटी खिलाने तक यदि आप मौन व्रत नहीं रख पाए, कहीं मौन व्रत खंडित आपका हो गया, तो यह उपचार नंबर वन से गिनना पड़ेगा। मौन व्रत रखकर कीजिए। और तीसरा तीसरा रूल ये रहेगा कि एक भी शनिवार खंडित नहीं होना चाहिए। यदि आपने दो शनिवार किया और तीसरे शनिवार को सोए रह गए तो नंबर वन से गिनना पड़ेगा, खंडित हो जाएगा। माला यदि एक बार टूट गई, मोती बिखर गए, फिर से माला परोनी पड़ेगी। वो हंसने लगे, वो हंसने लगे, क्या बात करती हैं दीदी जी आप भी, अरे कुत्ते को रोटी खिला देने से कोई फैक्ट्री के ताले खुलते हैं क्या? हमने कहा मुझे तो लगता है कि खुलते हैं। वो कहने लगे आप तो कोई बड़ा सा उपाय बताइए, ऐसे छुटपुट छुटपुट तो लोग बहुत बताते हैं और लोग करते ही रहते हैं। मुझे भी लोगों ने ऐसे बहुत उपाय बताए, कुछ कुछ मैंने किए, रिजल्ट कुछ भी नहीं आया। मुझे आपसे अपेक्षा है कि आप कोई बहुत बड़ा मेरे लिए अनुष्ठान करेंगी, कोई बहुत बड़ा मेरे लिए उपाय करेंगी। ये छोटे-छोटे से उपायों से कुत्ते को रोटी खिलाने से भला कोई व्यापार चलते हैं? ये तो सब फालतू बातें हैं। मैंने उनसे कहा उपाय कोई छोटा या बड़ा नहीं होता, उपाय तो उपाय ही होता है। और दूसरी बात, जिसे आप छोटा उपाय समझ रहे हैं, मामूली सा समझ रहे हैं, शायद आप नहीं जान रहे हैं कि हमको दूध को जमाने के लिए थोड़ा सा ही दही का जामन लगाना पड़ता है और ढेर सारा दूध जम जाया करता है। दूध की मात्रा से दही का मूल्यांकन नहीं। मुझे मालूम है कि कितने लीटर दूध में मुझे कितना सा दही डालना है और दूध को जमाना है, इसलिए आप निश्चिंत रहिए। ये उपाय पूरा होने पर यदि आपका काम ना हो तो आप मुझे कंप्लेन कीजिए। मैंने जो आपसे यहाँ पर आयोजन के माध्यम से बहुत सारे लोगों को ज्ञान चर्चा करके बहुत बड़ा आयोजक आपको बनाकर shanidev जी के आगे आपकी श्रद्धा परोसी है, shanidev जी को आपका हाथ पकड़ाया है, shanidev जी की कृपा पाने के लिए आपके लिए प्रार्थना की है, वो निश्चित रूप से सही समय पर रंग लाएगी, आप चिंता ना करें। वो कहने लगे ठीक है, आप कहती हैं तो ज़रूर करूँगा, पर मुझे नहीं लगता कि कुत्ते को रोटी खिलाने से कोई काम हो जाएगा। मैंने कहा मैं कुत्ते को रोटी खिलाने की बात नहीं कह रही, मैं ये कह रही हूँ इन तीन नियमों के साथ में आपको रोटी खिलानी है। यदि ये नियम टूटे तो उपचार टूट जाएगा, काम नहीं होगा। वो बोले ये नियम कौन सी बड़ी बात है, इनके अनुसार ही करूँगा। तो हमने कहा ठीक है।
जिस दिन आपके ये उपचार हो जाएं आप मुझे फ़ोन करके बताएं कि मेरे काम सफल हो गए, मैंने उपचार कर दिए, और फिर मैं आपसे आगे की चर्चा करूंगी। ठीक है, करेंगे, उन्होंने बेमन से कह दिया। उन्होंने कहा बिल्कुल आपके जाने पर ये आने वाले शनिवार से मैं ये उपाय करने वाला हूँ। सुबह जल्दी उठूँगा, काला कुत्ता देखूँगा, रोटी खिलाऊँगा, सूर्योदय के पहले करूँगा और किसी से बात नहीं करूँगा उपाय होने तक। हमने कहा हाँ बिल्कुल इन्हीं नियमों के साथ आपको करना है। अब तीन शनिवार हुआ, उनका चौथा शनिवार फ़ोन आया। उन्होंने कहा दीदी जी कुछ गड़बड़ हो गया। हमने कहा किस विषय को लेके गड़बड़ हो गया? वो कहने लगे आपने कहा था काले कुत्ते को रोटी खिलाना है, सूर्योदय के पहले उठना है, मौन व्रत रख के करना है। मैं उस नियम को पालन कर रहा हूँ। सारी रात मैं चैन से सो नहीं सकता शनिवार आने वाले दिन। मुझे ऐसा लगता है कहीं सोया रह गया, उपाय छूट गया तो क्या होगा। सुबह जल्दी उठने की आदत जो नहीं है, एक एक दो दो घंटे में मैं करवट बदल के घड़ी देखता रहता हूँ, कहीं सूर्योदय ना हो जाए, मेरा छूट ना जाए। बहुत संकट की स्थिति है। आपने जितना उपचार सहजता से कहा है और जितना सरल में समझ रहा था, असल में अब समझ में आया है वो सरल और सहज है नहीं। सुबह सूर्योदय के पहले उठना और बिल्कुल अलर्ट रहना बहुत कठिन काम है। फिर भी मैं उठता हूँ, फिर भी मैं उपाय करता हूँ। तीन शनिवार हो गए मुझे, पर आज कुछ गड़बड़ ऐसा हो गया कि मैं सूर्योदय के पहले उठा, कुत्ता खोजने गया, मैंने बहुत कोशिश की और वो मुझे पिछले तीन शनिवार से जो कुत्ता मिल रहा था वो आज नहीं मिला। मैं बहुत दूर तक निकल गया, बहुत दूर मैं ऐसे ही समुद्र के किनारे टहलने लगा और मुझे मुश्किल में काला कुत्ता मिला। मैंने काले कुत्ते को बुलाया इशारे से, मैंने उसे रोटी डाली। अब मैंने उसे काले कुत्ते को जो रोटी डाली, सूंघता है खाता नहीं है, सूंघता है खाता नहीं है। वहीं एक लाल कुत्ता बाजू में खड़ा था, दौड़ कर आया, उसने मेरी रोटी खा ली और काला कुत्ता भाग गया। दीदी जी अब क्या करूं, आपने कहा था काले कुत्ते को ही खिलाना और काले कुत्ते ने रोटी नहीं खाई। मैंने कहा शर्त तो यही कहती है कि काले कुत्ते को ही खिलाना है, लाल कुत्ते को नहीं चलेगी। आप नंबर वन से गिनिए और फिर से शनिवार पकड़िए, उसके बाद में अब जब कोई अड़चन आए तो मुझे बताइए। अब भगवान से कहिए कि वो आपका उपाय सफल करे। फिर चार शनिवार निकले, उनका पांचवें शनिवार फोन आया, बोले दीदी जी कुछ तो गड़बड़ हुआ है। हमने कहा अब क्या हुआ? बोले आपने कहा था कि काले कुत्ते को ही खिलाना, परमात्मा मैंने दया की और मैं काले कुत्ते को ही खिला रहा हूँ, कोशिश तो कर रहा हूँ कि काला कुत्ता ही खा ले।
अब ऐसा हो रहा है कि शनिवार का दिन है और कुत्ता खोजने में लग जाता हूँ, भगवान से मन्नतें करता हूँ। लोग तो भगवान से मनोकामना पूर्ति की मन्नत करते हैं, पर आजकल मैं हर शनिवार को काले कुत्ते की मिलने की कामना लेकर चलता हूँ और गाड़ी घुमा घुमा के खोजता रहता हूँ, काला कुत्ता मिल जाए यानी मेरी यात्रा सफल हो जाए। आप बताइए, मैंने काले कुत्ते को बुलाया, काला कुत्ता भी आया, उसने रोटी नहीं खाई और उसके बाद में मैं उसको इशारा कर रहा हूँ खा ले, मैं इशारा कर रहा हूँ खा ले, तो मुझे काटने को दौड़ता है, मुझ पर भौंकता है, पर रोटी नहीं खाता। पता नहीं मुझे क्या हो गया। तो मैंने उसको जोर से बोला कि तेरे लिए मैं इतना सवेरे जागता हूँ, रोटी लेकर आता हूँ और तू है कि रोटी खाने को नहीं करता है। मेरे मुंह से आवाज़ निकल गई, मेरा मौन टूट गया, अब क्या होगा। मैंने कहा अरे मौन तो नहीं खुलना चाहिए था, शर्त तो हमारी टूट गई। इसका मतलब उपाय फिर से गिनिए, नंबर वन शनिवार, ये उपाय तो लागू नहीं होगा जब तक कि आपका मौन टूटे बिना उपाय नहीं होगा, ये उपाय लागू नहीं होगा। वो कहने लगे दीदी जी एक माफ़ी मांगनी है, और माफ़ी इस बात की मांगनी है, जब आपने ये उपाय कहा था ना मैं बहुत हंसा था, मुझे लग रहा था ये छोटे मोटे कुत्ते को रोटी खिलाने भी कोई उपाय है, पर अब समझ में आया है उपाय तो बड़ा कठिन था, ये तो बड़ा तप था, कितनी मुश्किल से ये उपाय होता है और लोग कैसे कर लेते हैं, मैं तो कर ही नहीं पा रहा हूँ। और यही मेरी विडम्बना है कि मैंने सही मायने में किसी भी उपाय को कभी इतने अच्छे तरीके से समझकर नहीं किया और पूरे समर्पण से नहीं किया, तो मेरा कोई भी गया काम आज तक पूरा हुआ नहीं और प्राप्ति हुई नहीं। तो अब मैं क्या करूं? मैंने कहा अब आपको विश्वास हुआ ना कि उपाय छोटा बड़ा नहीं होता, उपाय तो उपाय होता है। और अब आपको विश्वास हुआ ना कि उपाय करने के बाद में, कंप्लीट होने के बाद में रिजल्ट मिलता है। बीज को सही ढंग से बोया ही नहीं है तो अंकुर कैसे होंगे, और बीज जमीन में दबाया है तो अंकुर जरूर होंगे। उन्होंने कहा अब मुझे आशीर्वाद दीजिए कि इस बार मैं यदि उपाय करूं तो मैं सफल हो जाऊं, क्योंकि मुझे मालूम है मैं जब तक उपाय पूरा करूंगा नहीं आप मुझे आशीर्वाद देंगी नहीं और नया उपाय बताएंगी नहीं। मैंने कहा बिल्कुल, अब आपकी श्रद्धा जागी है, गलती का एहसास हुआ है, प्रायश्चित भाव हुआ है, ये उपाय सफल हो जाएगा। आप भगवान से प्रार्थना कीजिए कि जो करने जा रहे हैं उसमें ईगो और अहंकार अब बिल्कुल नहीं है, आप शक्तिपात के साथ में उपाय कीजिए, भगवान आपका हाथ थामेंगे। उन्होंने ऐसे ही श्रद्धा भाव से उपाय किया। अब फोन आया उनका आठवें शनिवार, वो कहने लगे दीदी जी जैसा आपने कहा था वैसा मैं सफल हो गया, सारे रूलों के साथ में मैंने ये उपाय किया। और सबसे बड़ी खुशखबरी यह है कि आज सातवें शनिवार के दिन ही कुछ ऐसी चमत्कार वाली बात हो गई कि मुझे मीटिंग के लिए उन्होंने बुलाया है और उन्होंने कहा है बहुत जल्दी ही आपकी फैक्ट्री खुलेगी, हमने आपकी सारी शर्तें स्वीकार कर ली हैं और आपका बहुत सारा कर्ज भी माफ़ कर दिया है।